शिखर धवन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास का ऐलान कर दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कहा। सैंतीस साल के इस खिलाड़ी ने 2010 में भारत के लिए डेब्यू किया था। अपने 13 साल के करियर में वह 34 टेस्ट, एक सौ सड़सठ वनडे और अड़सठ टी ट्वेंटी मैचों में भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। संन्यास का ऐलान करते हुए धवन ने कहा कि अगर अब मैं पीछे मुड़कर देखता हूं तो ढेरों यादें नजर आती हैं और जब आगे देखता हूं तो पूरी दुनिया।
आज एक ऐसे मोड़ पर खड़ा हूँ जहाँ से पीछे देखने पर सिर्फ यादें ही नजर आती हैं और आगे देखने पर एक पूरी दुनिया।
धवन ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मोहाली में पहला टेस्ट खेला था। 2013 से वह अब तक 34 टेस्ट में हिस्सा ले चुके हैं। धवन को पिछली बार 2018 में टेस्ट मैच में खेलने का मौका मिला था। उन्होंने क्रिकेट के सबसे लंबे फॉर्मेट में चालीस दशमलव इकसठ की औसत से 2315 रन बनाए। इस दौरान सात शतक और पांच अर्धशतक लगाए। धवन का सर्वाधिक स्कोर 190 रन है। शिखर ने भारत के लिए पहला वनडे 2010 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ विशाखापट्टनम में खेला था। वह एक सौ सड़सठ मैचों में छह हजार सात सौ तिरानवे रन बना चुके हैं। धवन ने चवालीस दशमलव ग्यारह की औसत और इक्यानवे दशमलव पैंतीस की स्ट्राइक रेट से रन बनाए हैं। उनके नाम सत्रह शतक और उनतालीस अर्धशतक हैं। टी ट्वेंटी करियर की बात करें तो अड़सठ मैचों में धवन ने एक हजार सात सौ उनसठ रन बनाए हैं। उनके बल्ले से ग्यारह अर्धशतक निकले हैं। धवन ने आईपीएल में भी जमकर रन बनाए हैं। वह इस टूर्नामेंट के इतिहास में सबसे सफल बल्लेबाजों में एक हैं। वह सर्वाधिक रन बनाने के मामले में विराट कोहली के बाद दूसरे स्थान पर हैं। धवन ने 222 आईपीएल मैचों में छह हजार सात सौ उनहत्तर रन बनाए हैं। इस दौरान दो शतक और इक्यावन अर्धशतक लगाए हैं। धवन का औसत पैंतीस दशमलव छब्बीस और स्ट्राइक रेट एक सौ सत्ताईस दशमलव चौदह का रहा है।